बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ बहुत ही स्पेशल रेसिपी जो है tari wala chicken, और ये हम बनाएंगे dhaba स्टाइल बहुत ही इजी तरीके से। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मेरे पास है 250 ग्राम चिकन। आप हड्डी वाला या बिना हड्डी का ले सकते हैं, आपकी चॉइस है। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैं इसमें 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। साथ ही में मैं यहाँ पर 80 ग्राम्स का ये जो दही का पैकेट रहेगा ये भी पूरा डाल दूँगी। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक, आधा छोटा चम्मच। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हल्दी पाउडर। तो मैं यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर को इसमें ऐड कर दूँगी। साथ ही मैं 2 चम्मच धनिया पाउडर इसमें यूज़ करेंगे हम। धनिया से इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है, तो हम थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में धनिया पाउडर यूज़ करेंगे। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर आधा छोटा चम्मच डाल दूँगी। और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी आप अगर चाहे तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी इसमें डाल दूँगी ताकि इसका जो कलर है वो अच्छे से रेड आए। और इसे हम अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने cooker चढ़ा लिया है और इसमें 2 बड़े चम्मच ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। ऑयल जो है वो मेरा पहले का है, जो जिसमें मैंने नॉन वेज ही बनाया था, वही ऑयल है, तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। और उसमें मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को जो है वो कट करके ऐड कर लिया है। प्याज देख सकते हैं आप, मैंने रफली चॉप करी है, बिल्कुल पतला स्लाइस नहीं काटी है। आपको जैसे तरीके से आती है प्याज वैसे तरीके से इसमें काट के डाल दीजिए। तो बस 2 से 3 मिनट तक के लिए हमें फुल फ्लेम पर जो है प्याज को सिर्फ सॉफ्ट करना है, ज़्यादा इसका कलर वगैरह कुछ चेंज नहीं करना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर। तो मैं यहाँ पर 2 छोटे टमाटर यूज़ करूँगी। अगर आपके पास एक बड़ा है तो आप एक बड़ा टमाटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हम टमाटर डालने के बाद भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि टमाटर प्याज जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और ये मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको जो है वो tari wala chicken बता रही हूँ। बहुत इजी और फटाफट से बनकर जो है तैयार हो जाता है ये। 2-3 मिनट तक टमाटर को भी अच्छे से इसमें तेल में जो है वो भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी जो है वो ऐड कर लेंगे।
तो अब मैं यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा दो टेबल स्पून जितना पानी इसमें ऐड कर दूँगी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी तीन विसल हम ले लेंगे। फुल पे ही तीन विसल इसकी ले लेना है और फिर cooker ठंडा होने के बाद हम इसे खोलेंगे। तो देख सकते हैं आप, इसकी जो है वो तीन विसल कंप्लीट हो चुकी है और अब हम cooker को खोल देंगे और इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सारा हमें सुखा लेना है और ये जो मसाला है वो अच्छे से मैश हो हो जाना चाहिए टमाटर और प्याज का। तो इस तरीके से जो है चम्मच को घुमाते घुमाते हम ये दोनों चीज़ को आपस में एकदम मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए और पिस जाए पूरी तरीके से। बस दो से तीन मिनट तक हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसका जो पानी भी है साथ ही साथ सूखता रहे और ये मसाला भी जो है वो अच्छे से मिक्स होता रहे। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन। तो चलिए अभी ऐड कर लेते हैं इसमें मैरिनेट किया हुआ जो चिकन है। सारा चिकन हम अच्छे से इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे भूनना है ताकि क्योंकि अदरक लहसुन हमने चिकन में डाला था और उसकी जो कच्ची स्मेल होती है वो निकालना बहुत ज़रूरी है। तो चिकन को अच्छे से डाल देंगे और इसे हम मिक्स करते जाएंगे। तो देख सकते हैं आप, हम इसे अच्छे से भून रहे हैं और भूनते भूनते ही हमें इसका जो पानी है चिकन का वो थोड़ा सा रिलीज़ करना चाहिए चिकन ने और इसे हम अच्छे से भून लें ताकि इसकी जो चिकन की स्मेल होती है और अदरक लहसुन की जो स्मेल होती है वो निकल जाए। तो अभी आप देख सकते हैं चिकन कितना सारा पानी छोड़ चुका है। तो फुल फ्लेम पर ही हम इसे दो से तीन मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसका जो पानी है एक्स्ट्रा वाटर वो आपस में सूख जाए। और ये जो हमारे बर्तन में मसाला लगा हुआ था इसमें भी थोड़ा सा पानी डाल के हम इसमें ऐड कर लेंगे ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो और मसाला जो है वो अच्छे से यूज़ हो जाए। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर इस स्टेज पर आपको जितनी ग्रेवी पतली चाहिए आप वो उतना पानी डाल सकते हैं।
तो देखिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और बस इसमें हम थोड़ा पानी भी नहीं डालेंगे, डायरेक्टली हम इसको लिड से कवर कर देंगे और एक विसल ले लेंगे। फिर इसे 10 मिनट तक के लिए हम छोड़ देंगे लो फ्लेम पर और फिर इसे cooker को ठंडा हो जाने देंगे। और फिर आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस सा tari wala chicken जो है वो बनकर रेडी हो चुका है, बिल्कुल dhaba स्टाइल। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।